Hello everyone, welcome to MM Academy. मैं हूं Shashank Lakhera. तो भाई आज है 2 July 2022। Indian Express में जो जो आर्टिकल पब्लिश हुए हैं उन सबको हम यहाँ पे देखेंगे। देखो ये सिर्फ upsc के लिए इंपॉर्टेंट नहीं होता, मैं जो indian express का एडिटोरियल आपके लिए लेके आता हूँ उसमें मैं सभी न्यूज़ को जो है कवर करता हूँ जो कि सभी एग्जाम के लिए जो है इंपॉर्टेंट होती हैं। और मेनली एडिटोरियल जो सेक्शन होता है वो upsc के लिए जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको देखने को मिलेगा। और आज का एडिटोरियल तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो बिल्कुल जो है इसको मिस मत करना। बहुत अच्छे अच्छे आर्टिकल्स जो है आज पब्लिश हुए हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे स्मार्ट कोर्सेज तो कर सकते हो। आपको सिंपली करना क्या होगा, आपको डाउनलोड करना होगा, फिर आपको साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो, डेमो लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेस करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा the M M academy dot in ये हमारी वेबसाइट है, तो आप वेबसाइट पे भी जो है लॉगिन कर सकते हो। तो भाई अगर आप आज का indian express देखोगे तो आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हो क्या रहा है कि एनआईए को जो है यहाँ पे डिप्लॉय किया गया है और जो है पूछताछ यहाँ पे चल रही है, ठीक है। इसके अलावा और भी जो एक्यूज हैं उनको यहाँ पे अरेस्ट किया गया है, तो जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ से अगर आप देखोगे तो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट है single handedly responsible Supreme Court slams Nupur Sharma. तो नुपुर शर्मा में एलिगेशंस जो है सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे लगाए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे ये कहा है कि आज देश में जो कुछ भी हो रहा है, udaipur में जो भी हुआ, इसके अलावा जो यहाँ पे लोग रिवॉल्ट कर रहे हैं, रो लोग जो है यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ये सब कारण जो है नुपुर शर्मा की वजह से हो रहा है। इनने यहाँ पे कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट दी है। और देखो अगर आप इसको एक इंडिया के कंटेक्स्ट में देखोगे तो ये बिल्कुल यहाँ पे गलत है। इंडिया जो है एक डाइवर्स सोसाइटी आपको देखने को मिलेगी, मतलब हमारे यहाँ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी जो है एक साथ यहाँ पे रहते हैं, लेकिन हमें जो है किसी भी धर्म को बोलने का बिल्कुल भी जो है कोई हक नहीं है। हमें किसी भी धर्म को जो है नहीं बोलना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट अगर आप देखोगे तो maharashtra में बहुत ही जल्द जो है यहाँ पे स्पीकर का पोल होगा, स्पीकर जो है यहाँ पे अनाउंस होगा। आपको पता होगा कि एकनाथ शिंदे जो है वो अब यहाँ पे बन गए हैं क्या, चीफ मिनिस्टर कहाँ के, maharashtra के, और उद्धव ठाकरे ने इनको जो है पार्टी से भी निकाल दिया है, ठीक है। तो एंटी डिफेक्शन लॉ बहुत अच्छे से पढ़ लेना, एंटी डिफेक्शन लॉ पे जो है बिल्कुल यहाँ पे प्रश्न बन सकता है। नेक्स्ट है जीएसटी, जीएसटी का जो कलेक्शन है वो 1.44 लाख करोड़ जो है जून में हुआ है, जो कि सेकंड हाईएस्ट है। तो मेनली अगर आप देखो तो जीएसटी जो है काफ़ी अच्छे से यहाँ पे वर्क कर रहा है, काफ़ी हर्डल्स आए लेकिन उसको भी जो है धीरे धीरे जो है यहाँ पे क्या कर लिया गया, पूरे तरीके जो है यहाँ पे सॉर्ट आउट जो है कर लिया गया है, ठीक है। एडिटोरियल पेज अगर आप देखोगे तो एडिटोरियल पेज में आपको विन और लूज, ये बेसिकली यहाँ पे बीजेपी और यहाँ पे बात की जा रही है जो शिवसेना, मतलब बेसिकली अभी जो एकनाथ शिंदे का कोलैबोरेशन हुआ है उनको लेके यहाँ पे बात की जा रही है। तो ये जो है हमारे लिए कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट है पासिंग स्ट्रेस टेस्ट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आरबीआई की रिपोर्ट के हिसाब से जो एसेट क्वालिटी है, कैपिटल पोजीशन है बैंकिंग सिस्टम की, वो जो है इंप्रूव होती हुई हमको नजर आ रही है। मतलब जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट है उनका जो आपको रोल है वो आपको कम देखने को मिलेगा। मतलब जो लोग यहाँ पे बैंक से लोन लेते हैं वो जो है बैंक यहाँ पे चुकाते, मतलब लोन यहाँ पे नहीं चुकाते तो उनको एनपीए जो है कंसिडर किया जाता है। लेकिन इसकी जो संख्या है वो आपको धीरे धीरे जो है यहाँ पे घटती हुई नजर आएगी, इसी चीज़ को यहाँ पे बताया गया है। तो इसमें badbank क्या होता है, इसके अलावा एनपीए क्या होता है, बैंकिंग सिस्टम किस तरीके से यहाँ पे काम करता है, तो पूरे तरीके से जो है इसको हम यहाँ पे देखने वाले हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है आर्टिकल होने वाला है। नेक्स्ट अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक रिन्यूएबल्स रेवोल्यूशन की बात करी जा रही है और ये आर्टिकल लिखा है एंटोनियो गुटेरस ने। एंटोनियो गुटेरस कौन है? सेक्रेटरी जनरल है यूनाइटेड नेशंस के। यूनाइटेड नेशंस का जो हेडक्वार्टर है वो आपको कहाँ देखने को मिलेगा? तो कमेंट बॉक्स में जो है कमेंट करना, यूनाइटेड नेशंस का हेडक्वार्टर कहाँ है, ठीक है। नेक्स्ट है अनडूइंग प्रोग्रेस। तो यूएस का जो सुप्रीम कोर्ट है उसने जो है यहाँ पे वर्डिक्ट दी है, तो इसको जो है हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है, क्लाइमेट प्लान्स को लेके। इसके अलावा हिज गोल्डन आर्म, तो ये जो नीरज चोपड़ा है कंसिस्टेंसली अगर आप देखोगे तो उनका जो बेसिकली जो इम्प्रूवमेंट है वो हमको देखने को मिल रहा है। और ये भी कहा जा रहा है कि आने वाले समय में ऐसा भी होगा कि बैक टू बैक ये जो है गोल्ड यहाँ पे लेके आएंगे हमारे देश के लिए। इन्होंने टोक्यो ओलंपिक्स में आपको पता है कि गोल्ड तो यहाँ पे जीता ही है जेवलिन थ्रो में, ठीक है। वहीं अब जो है आगे भी यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि आने वाले समय में इनका जो है बहुत ही अच्छा रोल हमको जो है पूरे इंडिया में जो है देखने को मिलेगा और ये वर्ल्ड में जो है इंडिया का नाम रोशन करेंगे। तो काफ़ी कुछ जो है आपको इस वीडियो में जानने को मिलने वाला है। तो भाई शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम बात करेंगे सिंगल यूज प्लास्टिक बैन पे, ठीक है। तो सिंगल यूज प्लास्टिक बैन पे जो है पेनल्टीज यहाँ पे लगा दी गई है। तो 10 जुलाई से जो है यहाँ पे इम्प्लीमेंट इसको किया जाएगा। तो रिसेंटली दिल्ली के जो मिनिस्टर हैं, एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं गोपाल राय, उन्होंने जो है इस चीज़ को यहाँ पे कहा है। आपको पता होगा कि 1 जुलाई से जो सिंगल यूज प्लास्टिक है उसको जो है यहाँ पे बैन कर दिया गया है। अब होगा क्या, देखो ऑलरेडी अगर आप देखोगे तो ऐसा कहा जाता है कि जो बहुत सारा जो वेस्ट है वो तो यहाँ पे उठाया नहीं जाता, मतलब कचरा जो है प्रॉपर तरीके से यहाँ पे उठाया नहीं जाता और प्लास्टिक जो है डिके होने में काफ़ी समय लेता है। इस वजह से जो है प्लास्टिक को यहाँ पे बैन किया जा रहा है और इससे क्या होता है, पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ता है, ठीक है। तो मेनली यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक को जो है अब बैन कर दिया गया है और अगर कोई भी जो है यहाँ पे वार्निंग को जो है इग्नोर करता है तो उसको जो है यहाँ पे अगर कोई भी जो है इस बैन को वायलेट करता है तो उसको जो है ह्यूज पेनल्टी देनी होगी, ठीक है। तो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंडर में उसको जो है करीब 1 लाख रुपए तक का जो है फाइन लग सकता है। इसके अलावा 5 साल की जो है इम्प्रिजनमेंट भी हो सकती है। तो मेनली ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ये जो एडिटोरियल सेक्शन है ये हमने देख लिया, लेकिन यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा सुप्रीम कोर्ट को समझना, ठीक है। अब सुप्रीम कोर्ट में होता क्या है कि अगर आपको कोई समस्या है तो आप यहाँ पे जो है एक पीआईएल जिसको हम कहते हैं पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, तो इसको जो है आप यहाँ पे डाल सकते हो। कोई यहाँ पे आपकी बात नहीं सुनता, मान लो आप अपने घर के जो है विधायक से यहाँ पे बोलते हो, आपके पास में जो एरिया का विधायक है उससे आप यहाँ पे बोलते हो, जो एमएलए है, कि भाई हमारा जो है ये काम है, हमारी ये समस्या है, वो यहाँ पे नहीं सुनते। तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, एक पीआईएल जो है डाल डाल सकते हो अपनी प्रॉब्लम्स को लेके, ठीक है, कि ये यहाँ पे जो है रोड्स का ये प्रॉब्लम है लेकिन गवर्नमेंट जो है यहाँ पे कोई भी काम नहीं कर रही। तो एक पावर दिया गया है पब्लिक के पास से, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, जिसको जनहित याचिका जो है कहा जाता है। लेकिन यहाँ पे जो है सुप्रीम कोर्ट को समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और सुप्रीम कोर्ट के बारे में अगर आप देखते हो तो ये एक फेडरल कोर्ट है भारत का। इसको भारत सरकार का जो अधिनियम रहा, मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 का जो एक्ट है उसके अंडर में जो है इसको बनाया गया। अब ये कोर्ट यहाँ पे क्यों बनाया गया, तो जो प्रोविंसेस और जो फेडरल स्टेट के बीच में जो डिस्प्यूट्स हैं उनको जो है यहाँ पे सेटल करने के लिए बनाया गया था, ठीक है। और जो हाई कोर्ट्स के जो जजमेंट्स हैं बेसिकली ये जो है यहाँ पे अपील जो है सुनते हैं। अब इंडिपेंडेंस के बाद हुआ कि जो फेडरल कोर्ट और जुडिशियल कमेटी है, बेसिकली जो प्रिवेसी प्रिवी काउंसिल है, इसको जो है रिप्लेस कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया से। तो जब पहले ये 1935 में एक फेडरल कोर्ट था, उसके बाद 1950 में ये जो है यहाँ पे एक एग्जिस्टेंस में आया, तो जिसको जो है आज हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया कहते हैं। ये न्यू दिल्ली में है। और कॉन्स्टिट्यूशन जो था 1950 में जो सुप्रीम कोर्ट में ये बताया गया कि यहाँ पे चीफ जस्टिस होंगे प्लस सात जो है यहाँ पे और भी जजेस हमको देखने को मिलते हैं। तो एक जो है चीफ जस्टिस होगा जिसको हम सीजेआई कहते हैं, प्लस सात जज जो है यहाँ पे हमको देखने को मिलेंगे। टोटल आठ जज जो है यहाँ पे होंगे। इसके अलावा संविधान में यह भी प्रोविजन दिया गया कि आने वाले समय में जो है यहाँ पे बढ़ सकते हैं। तो मेनली जो है आज के समय आपको करीब थर्टी फोर जजेस जो है देखने को मिलेंगे। तो एक तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हो गए प्लस थर्टी थ्री जज है, टोटल जो है थर्टी फोर जज जो है आपको देखने को मिलेंगे सुप्रीम कोर्ट में। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो भारत के संविधान में पार्ट पाँच में जो यूनियन चैप्टर है और चैप्टर सिक्स में जो है आपको यूनियन जुडिशरी देखने को मिलेगा, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट पार्ट पाँच और चैप्टर सिक्स के अंडर में आता है। तो मेनली आर्टिकल 124 से लेके 147 तक पार्ट पाँच में आपको जो है कॉन्स्टिट्यूशन जो है ये सुप्रीम कोर्ट से डील करता हुआ नजर आएगा। सुप्रीम कोर्ट एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इंडिपेंडेंट है, जुरिडिक्शन है, पावर्स है इसके पास और प्रोसीजर जो है सुप्रीम कोर्ट के यहाँ पे बताए गए हैं। तो सभी चीज़ जो है आर्टिकल 124 से लेके एक तक जो है भारत के संविधान पार्ट पाँच में जो है इसको बताया गया है। इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसमें आर्टिकल 124 का जो सेक्शन सेक्शन वन है वो यहाँ पे ये बोलता है कि स्टेट जो है यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट होगा जिसमें एक चीफ जस्टिस होंगे, इसके अलावा जो है और भी जजेस होंगे और जो कि पार्लियामेंट जो है यहाँ पे लॉ बनाएगा। मतलब अगर जजेस की संख्या यहाँ पे बढ़ाना है तो उसकी पावर जो है यहाँ पे पार्लियामेंट को दी गई है, ठीक है। तो मेनली जो है यहाँ पे क्या होगा कि और भी जजेस जो है यहाँ पे बढ़ाए जा सकते हैं, ठीक है। तो 124 का जो सबसेक्शन वन है वो यहाँ पे ये बोलता है कि भारत में एक सुप्रीम कोर्ट होगा जिसमें एक चीफ जस्टिस होगा, इसके अलावा और भी जजेस जो है हमको यहाँ पे देखने को मिलेंगे।
नेक्स्ट है तो सुप्रीम कोर्ट का जज होता है, इसको कौन अपॉइंट करता है, तो इसको प्रेसिडेंट जो है अपॉइंट करते हैं। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है ये प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, लेकिन जो और भी जजेस होते हैं उनसे यहाँ पे कंसल्ट किया जाता है। तो किससे यहाँ पे कंसल्ट किया जाएगा, तो प्रेसिडेंट को अगर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को अपॉइंट करना हो तो ये किससे बात करेंगे, तो ये भाई जाएंगे जजेस के मिलने। जजेस जो है यहाँ पे बताएंगे कि हाँ ये अच्छे हैं, आप इनको जो है chief justice of India appoint कर सकते हो। इसके अलावा ये जज कहाँ के होंगे, ये सुप्रीम कोर्ट के जज होंगे। लेकिन अगर पार्लियामेंट प्रेसिडेंट जो है यहाँ पे सेटिस्फाई नहीं होता इनसे, तो यहाँ पे क्या करेगा, ये जाएगा किसके पास, हाई कोर्ट के जजेस के पास, ठीक है। तो हाई कोर्ट के जजेस से भी जो है यहाँ पे ये परामर्श ले सकते हैं, मतलब यहाँ पे जो है ये उनका ओपिनियन ले सकते हैं कि भैया जो अगर मतलब हमारे मतलब कौन से जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है जो बिल्कुल यहाँ पे सही रहेंगे इंडिया के लिए, तो उस हिसाब से जो है यहाँ पे क्या किया जाता है, अपॉइंटमेंट जो है किया जाता है। नेक्स्ट है जजेस की यहाँ पे क्वालिफिकेशन क्या होगी, अगर किसी को भी जज यहाँ पे बनना हो सुप्रीम कोर्ट का तो क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। तो सबसे पहले तो यहाँ पे ये सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए, इसके अलावा जो है ये हाई कोर्ट में जज होने चाहिए, ठीक है, पाँच साल के लिए मिनिमम। इसके अलावा ये हाई कोर्ट में जो है एडवोकेट यहाँ पे होने चाहिए, ठीक है, तो दस साल के लिए। इसके अलावा ये डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट होने चाहिए, प्रेसिडेंट के ओपिनियन में अच्छे एक जूरिस्ट होने चाहिए, इनको अच्छी खासी नॉलेज होनी चाहिए, तब जो है ये जज यहाँ पे अपॉइंटमेंट जो है किए जाएंगे, ठीक है। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में अगर आप देखोगे तो अपॉइंटमेंट की एज जो है यहाँ पे कुछ भी नहीं बताई गई। हालांकि अगर आप देखोगे तो रिटायरमेंट जो है यहाँ पे बताया गया है कि उनका जो रिटायरमेंट है वो सिक्सटी फाइव की एज में जो है यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट है जज को यहाँ पे रिमूव कैसे किया जाएगा, तो कोई भी सुप्रीम कोर्ट का जज है तो उसको तो पहले यहाँ पे रिमूव किया जाएगा उसके ऑफिस से प्रेसिडेंट के ऑर्डर से, मतलब प्रेसिडेंट का यहाँ पे कंसेंट चाहिए, प्रेसिडेंट जो है यहाँ पे ऑर्डर पास करेगा कि हाँ इनको जो है रिमूव किया जाए, तब जो है इनको रिमूव किया जाएगा। प्रेसिडेंट जो है किसी भी जज को यहाँ पे रिमूव कर सकता है, लेकिन पार्लियामेंट को जो है यहाँ पे एड्रेस करना होगा, मतलब पार्लियामेंट यहाँ पे क्या करेगा, एक रिमूवल जो है पास करेगा, मतलब एक मोशन जो है यहाँ पे लाया जाएगा, एक बिल जो है यहाँ पे लाया जाएगा लोकसभा राज्यसभा में। उसके बाद जब ये बिल स्पेशल मेजोरिटी से पास होगा, इसको यहाँ पे ध्यान रखना, स्पेशल मेजोरिटी मतलब जिसको हम दो तिहाई मेजोरिटी कहते हैं। दो तिहाई मतलब मान लो तीन लोग यहाँ पे वोट करने वाले हैं, एक मैं हूँ, एक आप है और एक और जो है हम यहाँ पे ले लेते हैं नरेंद्र मोदी जी हैं। तो अब इन तीन लोगों में से अगर दो लोग जो यहाँ पे यस बोलेंगे तभी जो है ये पास होगा, अगर दो लोग यहाँ पे नो बोल देंगे, ये दो ने नो बोल दिया तो ये क्या होगा, ये जो है पास हो जाएगा। मतलब अगर दो लोग यस बोल देते हैं तो पास होगा, या तो दो लोग नो बोल देंगे तो ये जो है पास नहीं होगा। तो इसी को जो है टू थर्ड मेजोरिटी कही जाती है, ठीक है। तो जब पार्लियामेंट दो तिहाई मेजोरिटी से इसको यहाँ पे पास करेगा तभी जो है हम यहाँ पे ये कहेंगे कि हाँ ये जो है यहाँ पे रिमूव किया जाएगा। और रिमूव कब किया जाएगा तो उसके दो ग्राउंड्स यहाँ पे बताए गए हैं। पहला तो मिसबिहेवियर है, दूसरा इनकैपेसिटी। मतलब मिसबिहेवियर वो जो है यहाँ पे वॉल्यूशन कर रहा है, मतलब अपने मन से यहाँ पे गलत जजमेंट जो है दे रहा है।
इसके अलावा इनकैपेसिटी, मतलब अब जो है वो बीमार हो चुका है, वो इनकैपेबल है, चल नहीं पा रहा, ठीक है, और उसको जो है बहुत सारी समस्याएं हैं, तब जो है यहाँ पे क्या किया जाएगा, यहाँ पे जो है इसको रिमूव कर दिया जाएगा, ठीक है। इनकैपेसिटी मतलब अब वो बिल्कुल भी इनकैपेबल हो गए, ठीक है, उनमें जो है कैपेसिटी ही नहीं है, अब जो है उनका माइंड भी यहाँ पे काम नहीं कर रहा, तो इस तरीके से जो है यहाँ पे क्या किया जाएगा, रिमूव जो है यहाँ पे किया जा सकता है। वैसे तो अगर आप देखो तो 65 की एज तक आते आते जो है उनको खुद ही यहाँ पे रिटायर कर दिया जाता है, ठीक है। वैसे अभी तक अगर आप देखोगे तो किसी का भी जो है यहाँ पे रिमूवल नहीं हुआ है। हालांकि दो लोग के लिए मोशन लाया जरूर गया था, लेकिन उनको जो है पार्लियामेंट ने यहाँ पे वहीं पे जो है डिस कर दिया, मतलब पार्लियामेंट ने उसको जो है पास ही नहीं किया, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट हम बढ़ते हैं, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल पास स्ट्रेस टेस्ट, लेकिन इसको जो है हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले जो है हम यहाँ पे बैंकिंग की जो है बात करते हैं, ठीक है। तो मेनली यहाँ पे जो है पास स्ट्रेस टेस्ट में सबसे इंपॉर्टेंट जो है आपको बैंकिंग को यहाँ पे समझना होगा, लेकिन उसके पहले ये आर्टिकल यहाँ पे क्या बोलता है तो ये समझ लो। तो भाई आरबीआई की जो नई रिपोर्ट आई है वो यहाँ पे ये बोलती है कि एसेट क्वालिटी, कैपिटल पोजीशन जो है बैंकिंग सिस्टम की, वो जो है हमको इंप्रूव होती हुई नजर आ रही है, और धीरे धीरे हमको ये लग रहा है कि वापस जो है बैंक जो है यहाँ पे खड़े हो रहे हैं, ठीक है। कई सारी प्रॉब्लम्स की बात अगर आप देखोगे तो एसेट क्वालिटी जो है इंडियन बैंकिंग सिस्टम की वो कंटिन्यूसली जो है इंप्रूव होती हुई नजर आती है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के हिसाब से अगर आप फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट देखोगे तो जो ग्रॉस नॉन परफॉर्मिंग लोन्स हैं, जिसको हम जी एन पी ए कहते हैं बैंकिंग सिस्टम में, वो जो है करीब 7.4% जो है डिक्लाइन हुए हैं मार्च 2021 में, ठीक है। मतलब मार्च 2021 में ये कितने थे, 7.4%। वहीं अगर आप छः साल बाद अगर आप देखोगे, मतलब मेनली छः साल के बाद अगर आप देखोगे, मतलब छः साल का डाटा अगर आप उठाओगे तो मार्च 2022 में, मार्च 2022 में ये कितने हो गए हैं, तो मार्च 2022 में 5.9% हमको देखने को मिल रहे हैं। वहीं अगर हम इसको मार्च 2021 से कंपेयर करते हैं तो ये 7.6 थे, जो कि एक काफ़ी बड़ा डिफरेंस है, ठीक है। आपको करीब 1.5% के लगभग जो है यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिलेगा, 1.6% का देखने को मिलेगा, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी जो है एक चीज़ है। तो अब यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि जो बैंकिंग सिस्टम में है जो हमको कंटिन्यूसली जो है यहाँ पे इंप्रूवमेंट जो है देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो इसी चीज़ को यहाँ पे बताया गया। अब देखो यहाँ पे कुछ कॉन्सेप्ट जो है यहाँ पे निकल के आ रहे हैं। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये आप देख सकते हो, अब बैड बैंक्स जो हैं तो बेसिकली यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि जो बैड बैंक्स हैं उनकी जो कमी है वो हमको देखने को मिल रही है। मतलब बैड बैंक जो है वो बहुत अच्छे से यहाँ पे काम कर रहे हैं। जो एन पी एज हैं, जो पहले यहाँ पे लोन लेते हैं लोन नहीं देते हैं, तो उनकी वजह से जो सिस्टम जो है पूरा यहाँ पे बिगड़ा हुआ था, अब धीरे धीरे करके वो जो है सिस्टम यहाँ पे बन रहा है। मतलब जो सिस्टम है वो काफ़ी अच्छा हो रहा है। और अगर आप यहाँ पे देखोगे भी तो जो कैपिटल है वो भी जो है यहाँ पे बढ़ता हुआ आ रहा है। तो 16.7% का जो कैपिटल है, जो कैपिटल पोजीशन है वो हमको जो है देखने को मिल रही है। इसके अलावा ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है, ठीक है। और यहाँ पे ये भी कंफर्म जो है किया जा सकता है कि सेंट्रल बैंक में जो स्ट्रेस है, जो स्ट्रेस टेस्ट है, मीन्स बेसिकली वो भी यहाँ पे ये भी इंडिकेट करता है कि अब बैंकों की पोजीशन जो है धीरे धीरे यहाँ पे क्या होती जा रही है, सही होती जा रही है।
और बैंक जो है अब यहाँ पे अपने आप में जो है स्टेबल हो रहे हैं। अब देखो यहाँ पे थोड़ा सा आपको समझना होगा कि badbank यहाँ पे होता क्या है और बैंकिंग सिस्टम किस तरीके से यहाँ पे काम करता है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे ये समझना होगा कि भाई बैंकिंग सिस्टम किस तरीके से यहाँ पे काम करता है, बैंक का यहाँ पे काम क्या होता है। तो बैंक बेसिकली मान लो एक मैं हूँ, ठीक है, एक आप हो, एक कोई और है, यहाँ पे है बैंक, ठीक है। अब क्या होता है, हम जो है जाते हैं बैंक में पैसा जमा करने, तो बैंक में हम जो है अपना पैसा यहाँ पे डिपॉजिट कर रहे हैं। मैंने जो है यहाँ पे सौ रुपये किए, आपने भी सौ रुपये किए, अगले ने भी सौ रुपये किए। अब देखो बैंक में हम इसलिए पैसा जमा करते हैं कि हमको पता है ये जो है ये सौ रुपये का एक सौ पाँच रुपये हमको बना के जो है देने वाला है। ये बैंक जो है इस सौ का एक सौ पाँच रुपये हमको बना के देगा। लेकिन ये जो पाँच रुपये हैं ये बैंक के पास कहाँ से आते हैं, तो बैंक यहाँ पे कई सारे लोगों को ढूंढता है, ठीक है। अब कंपनीज को भी ढूंढेगा, तो ये क्या करते हैं, ये यहाँ पे इनको जो है लोन देते हैं। मतलब बैंक जो है इन सब लोगों को यहाँ पे लोन देगा, तभी तो बैंक इस सौ के एक सौ पाँच बनाएगा, ठीक है। अब बैंक जो है इनको यहाँ पे लोन देता है और ये क्या करते हैं, इंटरेस्ट पे करते हैं। अब जो इंटरेस्ट आता है उससे बैंक हमको भी देता है, इसके अलावा बैंक जो है अपने लोगों की यहाँ पे सैलरी भी निकालता है, ठीक है। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो यहाँ पे क्या करते हैं कि जो लोग यहाँ पे पैसे नहीं चुका पाते, मतलब जिन्होंने लोन लिया अब लोन यहाँ पे नहीं चुका पा रहे, तो उसके लिए यहाँ पे क्या करती है, इसके लिए भारत सरकार ने एक जो है badbank बनाया हुआ है। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको कॉन्सेप्ट समझना होगा। लेकिन अब आप यहाँ पे ये बोलोगे कि भैया ठीक है, ये बैंक है, यहाँ पे इन्होंने लोन दे दिया, अब जब ये आदमी लोन यहाँ पे वापस रीपे नहीं कर रहा है तो बैंक यहाँ पे क्या करेगी, तो बैंक क्या करती है, जब ये लोन लेने आता है ना तो बैंक बोलती है कि भैया पहले तो ये चीज़ बताओ कि तुम्हारे पास है क्या, हमारे पास गिरवी रखने को। आसान शब्दों में समझना हो तो सिंपली आप ये समझो कि आपके पास जो है गिरवी रखने के लिए यहाँ पे क्या है, हम मॉर्गेज क्या है जो हम रखेंगे तो हम जो है आपको पैसा दें, ठीक है। तो मान लो ये दस लाख का लोन यहाँ पे लेते हैं तो ये बीस तीस लाख की प्रॉपर्टी जो है यहाँ पे रखवा लेते हैं, तभी जो है आपको यहाँ पे लोन दें। अब जब ये लोग यहाँ पे लोन नहीं चुका पाते ना, तो जो मॉर्गेज इनने रखा हुआ है उसका जो है बैंक ऑक्शन करता है। अब बैंक को यहाँ पे ये लगता है कि यार हम ऑक्शन करने के लिए थोड़ी ना आए हैं, हम ऑक्शन करने के लिए अपना बैंक थोड़ा ना खोल के बैठे हैं। तो इसी के लिए भारत सरकार ने क्या किया, it bank bank badbank को जो है यहाँ पे लेके आए। अब badbank यहाँ पे क्या करेगा कि जो लोग यहाँ पे लोन पे नहीं कर रहे हैं उनके एसेट को ये क्या करते हैं, उनके एसेट को जो है ये धर लेते हैं, ये बैंक से जो है उनके एसेट को ले लेते हैं और फिर जो है उसको मार्केट में यहाँ पे बेच देते हैं। तो badbank क्या है, badbank is a type of asset reconstruction company whose job is to take over the bad loans, NPAs of the bank. Bad bank works to convert any bad asset into good asset. तो भाई badbank यहाँ पे क्या करता है, बैंक से जो एसेट रखे हुए, जो लोगों ने यहाँ पे गिरवी रखे हुए चीज़ें, उनको जो है वो यहाँ पे चुका नहीं पा रहे हैं, तो उनको जो है ये यहाँ पे खरीद लेते हैं। अब किस तरीके से यहाँ पे खरीद लेते हैं, तो देखो, तो भारत सरकार ने क्या किया, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने दो कंपनी जो है यहाँ पे अनाउंस करी जो badbank के अंदर काम करती है। अब badbank ये है, badbank के अंदर में एक है एन ए आर सी एल और एक है क्या, और एक है बेसिकली IDRCL। अब यहाँ पे होता क्या कि बैड बैंक जो है, जो यहाँ पे लोन पेयर है, उसका जो एसेट यहाँ पे मॉर्गेज बैंक ने गिरवी रखा हुआ है, तो बैंक यहाँ पे क्या बोलता है कि भैया अब जो है हमको यहाँ पे इसको बेचना है क्योंकि हमको तो पैसे चाहिए। तो NARCL क्या करता है भैया, सबसे पहले जाएगा NACL जो है उसको यहाँ पे मुआयना करेगा उसका कि भैया कितने की प्रॉपर्टी कितने का क्या है। तो NARCL क्या करेगा, मान लो 1 लाख की है तो इसको यहाँ पे क्या करेगा, पंद्रह दस हज़ार रुपये दे देगा पहले, भैया ये लो 10% ले लो, मतलब 10,000 रुपये हमने आपको दे दिए, ठीक है। अब NARCL क्या करेगा, ये पूरी प्रॉपर्टी को जो यहाँ पे लेके रखा है ना, मतलब बहुत सारी प्रॉपर्टीज है, बहुत सारे जो लोन है उनको यहाँ पे रीपे नहीं किया गया, उन सबको उठा के यहाँ पे लेके आएगा IDRCL के पास। तो IDRCL यहाँ पे क्या करेगा, इसको इंटरनेशनल मार्केट में बेचेगा। ध्यान रखना IDRCL का काम होता है इंटरनेशनल मार्केट में बेचना, NARCL का काम होता है उसको जो है बैंक से लेके आना। बैंक से हमने लेके रख लिया, अब IDRCL को जो है इन्फॉर्मेशन ट्रांसफर करी जाएगी कि भैया देखो ये कार्स हैं, ये जो है यहाँ पे बंगलो है, ये सब जो है गिरवी रखा हुआ है, लेकिन यहाँ जो है लोन रिपेमेंट नहीं हुआ, तो इन सबको जो है उठा के हमको बेचना है। तो अब ये लोग यहाँ पे क्या करेंगे, ऑक्शन करेंगे। तो जब ये ऑक्शन करेंगे तो इससे इनके पास पैसे आएंगे। तो पहले जो 10% यहाँ पे बैंक इन्होंने जो है बैंक को दे दिया था वो तो हो गया, बचा हुआ 90% यानी कि जो 80,000 रुपये बचे हुए हैं, बेसिकली जो 90,000 रुपये बचे हुए हैं 1 लाख रुपए में, वो जो है बाद में यहाँ पे पे कर दिया जाता है। तो NARCL national asset reconstruction company, इसके अलावा IDRCL India डेप्ट रेजोल्यूशन कंपनी, तो ये जो है बेसिकली भारत सरकार ने यहाँ पे बनाई है। इसके लिए भारत सरकार ने 30,000 करोड़ का फंड भी जो है एलोकेट किया था, जिससे जो बैंक्स हैं उनको जो है हम प्रॉपर यहाँ पे रिवाइव कर पाए। अब पहले होता क्या था कि जो लोग यहाँ पे लोन ले रहे हैं वो वापस लोन नहीं देते। अब जब लोन नहीं देते तो उससे होता क्या कि बहुत सारी प्रॉब्लम जो है क्रिएट हो जाती है। भाई बैंक के पास यहाँ पे पैसे ही नहीं आता, बैंक का कोई खा के भाग गया तो बैंक क्या करेगा, जैसे विजय माल्या है और भी लोग हैं यहाँ पे खा के भाग जाते हैं, तो यहाँ पे क्या करते हैं उनके एसेट को जो है सीज कर लिया जाता है, ठीक है। तो इस वजह से होता क्या है कि जो भारत सरकार ने जो है यहाँ पे दो कंपनीज बना के रखी हुई हैं। और देखो जो घोटाले होते हैं उनमें बैंक्स के जो बड़े अधिकारी होते हैं उनका भी जो है आपको काफ़ी इन्वॉल्वमेंट देखने को मिलेगा। अब एनपीए कब बनता है, मतलब बैंक को यहाँ पे लॉस कब होता है? बैंक को लॉस जब होता है कि जब आपने जो है यहाँ पे उतनी प्रॉपर्टी की वैल्यूएशन नहीं थी, लेकिन आपने 10,000 करोड़ का लोन दे दिया, तो अब जो है इससे काफ़ी जो है बैंक को इफेक्ट होगा, ठीक है। तो इसी वजह से जो है काफ़ी सारे बैंक जो है यहाँ पे डेप्ट में आ जाते हैं। उसको रिवाइव करने के लिए भारत सरकार ने मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने NARCL और IDRCL को मिला के एक बैड बैंक का जो है कॉन्सेप्ट यहाँ पे बना हुआ है। बैड बैंक क्या है? बैड बैंक एक टाइप का एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है। इसका काम यह है कि भैया बैड लोन्स जो है उनको यहाँ पे टेक ओवर करना, एनपीए जो है जिन्होंने नॉन परफॉर्मिंग एसेट जो कि यहाँ पे बैंक्स से जो है यहाँ पे लोन ले रहे हैं और वो जो है यहाँ पे बैंक को लोन नहीं चुका रहे, तो बैड बैंक जो है यहाँ पे बैड एसेट जो है उनको यहाँ पे बेच देता है और पैसे जो है वापस लाके किसको दे देता है, बैंक को जो है यहाँ पे दे देता है। तो यही जो है बेसिकली इसका काम है। तो यहाँ पे जो है I hope कि आपको जो है ये पूरा कॉन्सेप्ट जो है समझ में आ गया होगा। अब देखो यहाँ पे हो क्या रहा है अब ये तो कहानी हो गई बैड बैंक की, लेकिन अगर आप देखोगे तो प्रेजेंटली जो रिपोर्ट यहाँ पे ये शो करती कि बैंक जो है धीरे धीरे करके जो है हमको इम्प्रूव इम्प्रूवमेंट जो है नज़र आ रहा है। यहाँ पे एसेट अगर आप देखोगे तो सभी मेजर सेक्टर में जो एसेट है वो प्रॉपरली जो है यहाँ पे परफॉर्म कर रहे हैं। बैड लोन जो है यहाँ पे डिक्लाइंड हो गए हैं। बैड लोन मतलब वो लोन जो यहाँ पे चुकाए नहीं गए, मतलब सभी सेक्टर में, चाहे वो इंजीनियरिंग सेक्टर हो, चाहे वो बेसिकली जेम्स सेक्टर हो, चाहे वो गुड्स का हो, ज्वेलरी हो, कंस्ट्रक्शन हो, इन सब सेक्टर में अगर आप देखोगे तो सिग्निफिकेंटली जो पहले के कंपैरिजन में हमको जो है काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। क्यों? अगर आप रिकंस्ट्रक्शन ऑफ लोन भी देखोगे तो यहाँ पे रेजोल्यूशन फ्रेमवर्क जो लाया गया था उसमें जो है 16% जो टोटल एडवांस है दिसंबर 2021 में वो जो है हमको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब आरबीआई की जो रिपोर्ट्स है वो यहाँ पे ये शो करती हैं कि जो लार्ज बोरोवर्स है बैंक के, जो बेसिकली यहाँ पे जो लार्ज बोरोवर्स है उनका जो है डिक्लाइन हमको देखने को मिल रहा है और करीब 48% जो बैंक टोटल एडवांसेज है वो हमको देखने को मिल रहे हैं। मतलब धीरे धीरे अगर आप देखोगे तो जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स है वो यहाँ पे जो है कम होते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि अब जो है प्रॉपर एक फ्रेमवर्क जो है यहाँ पे तैयार कर दिया गया है। तो उससे क्या होता है कि बैंकों को जो है कम स्ट्रेस रहता है। अब बैंक यहाँ पे अपना काम करे, मान लो पहले अगर ये जो बैड बैंक का कॉन्सेप्ट नहीं आया होता उसके पहले क्या होता था कि भैया बैंक जो है अपना काम भी करे, उसके अलावा जो ऑप्शन है वो भी यहाँ पे करे, ठीक है। तो बैंक के पास दो दो यहाँ पे चीज़ें थी कि एक तरफ तो हमको पैसा देना भी है और दूसरी तरफ यह है कि पैसा जो है उनसे निकालना भी है। तो बैंक जो है इतने काम यहाँ पे नहीं कर पाता, तो इसके लिए भारत सरकार ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो है यहाँ पे लेके आई है, ठीक है। वहीं अगर आप देखो तो सेंट्रल बैंक ने जो है रिसेंटली एक स्ट्रेस टेस्ट जो है यहाँ पे कंडक्ट किया था, जिससे यहाँ पे ये बताया गया कि जो बैंक की स्ट्रेंथ है उसको जो है हम यहाँ पे बैलेंस कर पाएँ। तो मेनली अगर आप देखोगे तो काफ़ी हद तक जो है ये समझ में आ रहा है कि आने वाले समय में जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट है उसका जो बेसिकली जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट का जो रोल है वो आपको जो है कम देखने को मिलेगा। वही एक एस्टिमेट के हिसाब से ये भी बताया जाता है कि जो बेसिकली जो बैंक का जो बेसिकली बैड लोन्स है उसमें भी जो हमको डिक्लाइन देखने को मिलेगा। तो अभी जो है ये 5.9% है, लेकिन 2023 तक आते आते ये जो है हमको 5.3% जो है मार्च 2023 तक देखने को मिलेगा। तो बेसिकली इस चीज़ को जो है यहाँ पे बताया जा रहा है। तो मेनली अगर आप देखोगे तो धीरे धीरे करके जो एनपीए है उनका जो रोल है वो आपको धीरे धीरे जो है कम होता हुआ नजर आएगा। तो ये आर्टिकल जो है इसी चीज़ के बारे में यहाँ पे बताया गया। नेक्स्ट है विन और लूज, विन और लूज मैंने आपको बता चुका कि डेविड फडणवीस के बारे में है, महाराष्ट्र में जो जिस तरीके की यहाँ पे चीज़ें चल रही है उस चीज़ को यहाँ पे बताया गया। तो पूरा जो है पॉलिटिकल से रिलेटेड है, तो हमारे कोई काम का ये नहीं है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो एक रिन्यूएबल रिन्यूएबल रिवॉल्यूशन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है भाई, क्योंकि इसको लिखा भी है देखो secretary general of United Nations Antonio Guterres ने। अब देखो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि एक ज़माने में जिस तरीके से रोम में नीरो हुआ करता था, जब पूरा जो रोम यहाँ पे जल रहा था उस समय नीरो क्या कर रहा था कि यहाँ पे आग लगा रहा था, वो खुद जो है यहाँ पे क्या कर रहा था, आग में जो है घी डालने का काम कर रहा था। वैसे यहाँ पे आज इस चीज़ को बताई जा रही है कि जिस तरीके की सिचुएशन यहाँ पे चल रही है तो सरकारें जो है, जो प्रोमिनेंट लीडर है दुनिया भर के, वो क्या कर रहे हैं, वो भाई अपने देश पे फोकस ना करके दूसरे देशों पे जो ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। मतलब वो यहाँ पे क्लाइमेट चेंज के बारे में सोच ही नहीं रहे।
जिस तरीके से यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का शॉर्टेज हो रहा है, जिस तरीके से यहाँ पे कोल को बर्न किया जा रहा है, फ्यूल को बर्न किया जा रहा है, हम इन्हीं सब चीज़ों को यहाँ पे सोच रहे हैं और सरकार जो है ज़्यादा से ज़्यादा फ्यूल पे ही जो है यहाँ पे डिपेंड हो रही है, ठीक है। वो जो है यहाँ पे फॉसिल फ्यूल की बजाय जो है जो जो फ्यूल्स हैं, मतलब जो पेट्रोल डीजल, इसके अलावा जो कोल बर्निंग है, इन सब पे यहाँ पे फोकस कर रही है। वो क्लाइमेट पे यहाँ पे बिल्कुल भी फोकस नहीं कर रही। तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया, यहाँ पे कुछ इन्होंने तरीके बताए हैं कि भैया हमको जो है रिन्यूएबल रिवॉल्यूशन पे जो है बिल्कुल यहाँ पे फोकस करना चाहिए। तो इस आर्टिकल को जो है हम यहाँ पे समझते हैं। तो भाई यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि जिस तरीके से जो है यहाँ पे आग लगाई जा रही है, ठीक है, और जिस तरीके से रशिया ने यूक्रेन पे आक्रमण किया है, इसकी वजह से ग्लोबली अगर आप देखोगे तो नेशंस ने जो है यहाँ पे रिस्पॉन्स किया है। अब नेशंस ने यहाँ पे ये रिस्पॉन्स किया कि हाँ जो है हम यहाँ पे एमुनेशन प्रोवाइड करेंगे, हम ये करेंगे, लेकिन किसी ने भी जो है यहाँ पे एनर्जी क्राइसिस के बारे में यहाँ पे नहीं सोचा, ठीक है, फ्यूल फॉसिल फ्यूल के प्राइजेस के बारे में यहाँ पे नहीं सोचा। अब यहाँ पे हो क्या रहा है कि भैया जिस तरीके का एनर्जी क्राइसिस जो है देखने को मिला, कई जगह जो है आपको शॉर्टेज देखने को मिलेगी किस चीज़ की, ऑयल की, कई जगह जो है आपको इलेक्ट्रिसिटी की शॉर्टेज में देखने को मिलेगी, कई जगह जो है आपको यहाँ पे कोल की शॉर्टेज देखने को मिलेगी। तो वही जो है जहाँ पे एक तरफ हम क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं, वहीं दूसरी तरफ अगर आप देखोगे तो बहुत सारे डॉलर जो है यहाँ पे पे किए जा रहे हैं कोल के लिए, ऑयल के लिए, गैस के लिए, जिससे जो है क्लाइमेट इमरजेंसी जो है हमको देखने को मिल रही है। अब ये जो है यहाँ पे क्या हो रहा है, क्लाइमेट जो इंडिकेटर्स है वो कंटिन्यूसली जो है अपने रिकॉर्ड को ब्रेक कर रहे हैं। और अगर आप फोरकास्ट भी देखोगे तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि कई जगहों पे आपको जो है स्टॉर्म्स देखने को मिलेंगे, कई जगह आपको फ्लड देखने को मिलेंगे, कई जगह यहाँ पे सूखा पड़ रहा, पानी की कमी है, कई जगह यहाँ पे जंगलों में आग लग रही है, अनअवेलेबल टेम्परेचर है। आप अगर आप देखोगे तो इस समय गर्मी में कितना ज़्यादा टेम्परेचर रहा है, ठीक है। फॉसिल फ्यूल अगर आप देखोगे तो ये सिर्फ आंसर नहीं है। अगर आप ये सोच रहे हो कि हम अगर फॉसिल फ्यूल पे डिपेंड हो जाएंगे तो ये जो है काफ़ी अच्छा होगा, इससे जो है हम जो सोसाइटी और प्लेनेट है उसको हम कम डैमेज पहुंचाएंगे, लेकिन ऐसा है नहीं। हम जो है ऑलरेडी प्लेनेट प्लेनेट और सोसाइटी को काफ़ी हद तक जो है डैमेज पहुंचा चुके हैं। और फॉसिल फ्यूल जो है ये बेसिकली एक कॉज है बेसिकली क्लाइमेट क्राइसिस का। इसका एक ही सॉल्यूशन है रिन्यूएबल एनर्जी। रिन्यूएबल एनर्जी क्या करेगा कि जो क्लाइमेट डिसरप्शन है, इसके अलावा जो एनर्जी सिक्योरिटी है उसको यहाँ पे बूस्ट करेगा। रिन्यूएबल एनर्जी पे जो है फोकस करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आप ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी देखोगे तो इस पे हमको एक रिन्यूएबल का जो है पीस प्लान लेके आना चाहिए, ठीक है। प्रेजेंटली अगर आप देखो तो कई सारे जो देश हैं वो अपनी लोगों के लिए यहाँ पे लड़ रहे हैं, मेनली यहाँ पे फ्यूल के लिए लड़ रहे हैं कि हमारे पास फ्यूल नहीं है। आप देख लो श्रीलंका देख लो, आप पाकिस्तान देख लो, कई सारे देशों के पास यहाँ पे पैसे भी नहीं हैं। तो बेसिकली जो गवर्नमेंट है वो बिलियंस ऑफ डॉलर जो है सब्सिडीज़ में यहाँ पे खर्च कर रही है, मतलब कोल ऑयल गैस में यहाँ पे खर्च कर रही है। एक एस्टिमेट के हिसाब से हर एक मिनट में करीब 11 मिलियन डॉलर जो है ये पैसा जो है यहाँ पे खर्च किया जाता है कोल ऑयल और गैस में। वहीं अगर हम बात करें कि हम जो है बेसिकली जो क्लाइमेट एनर्जी मतलब जो ग्रीन एनर्जी है उस पर हम खर्च कर रहे हैं? तो जी नहीं। यही चीज़ को यहाँ पे बताया जा रहा है कि भाई हम इस प्लेनेट में यहाँ पे रह रहे हैं जहाँ पे जो है पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है, लेकिन सरकारें जो हैं यहाँ पे फोकस नहीं कर रही किस चीज़ के ऊपर, क्लाइमेट चेंज के ऊपर, इसके अलावा रिन्यूएबल वाली चीज़ों के ऊपर। और वहीं दूसरी तरफ अगर आप देखोगे तो ये बात तो ग्लोबल लीडर्स पहले ही वार्न कर चुके हैं कि दुनिया का जो टेम्परेचर है मतलब ग्लोब का जो टॉप तापमान है अर्थ का, वो डेढ़ डिग्री सेल्सियस जो है यहाँ पे बढ़ता जा रहा है। और यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है कि हमको करीब 2030 तक 45% का जो इमिशन है वो बिल्कुल यहाँ पे कम कर देना चाहिए और हमको नेट जीरो तक पहुँचने की जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। क्योंकि अगर आप देखोगे तो नेशनल कमिटीज़ यहाँ पे ये बताती है कि हमको जो है 14% का यहाँ पे जो है एक डिकेड में जो बेसिकली जो ग्रोथ है वो हमको देखने को मिल रही है। तो एंड में यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक जी ट्वेंटी की जो है गवर्नमेंट ने यहाँ पे सबमिट भी करी थी, जहाँ पे कई सारी चीज़ों पे यहाँ पे बात करी कि भैया 2030 तक जो ओ ई सी डी है कंट्रीज़ हैं, इसके अलावा 2040 तक जो और भी कंट्रीज़ हैं वो जो है यहाँ पे जो ज़ीरो नेट ज़ीरो हो जाएंगी, नेट ज़ीरो पे जो है यहाँ पे फोकस करेंगी, ठीक है। तो मेनली जो है यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि जिस तरीके से फॉसिल फ्यूल में यहाँ पे इन्वेस्ट किया जाता है उसी तरीके से भैया रिन्यूएबल एनर्जी पे भी जो है यहाँ पे खर्च करने की ज़रूरत है। यहाँ पे उन्होंने 5 पॉइंट प्लान भी जो है बताया है जिससे रिन्यूएबल एनर्जी को जो है हम बूस्ट कर सकते हैं। पहला तो सबसे पहले यहाँ पे हमको जो है पूरी दुनिया को एक देखना होगा। अगर हम जो है रिन्यूएबल एनर्जी टेक्नोलॉजी को एक ग्लोबल पब्लिक गुड की तरह यूज़ करेंगे, मतलब दुनिया भर में जो है हम इसको फैलाएंगे, तो उससे क्या होगा कि भैया दो लोगों को जो है यहाँ पे पूरी टेक्नोलॉजी पहुँच जाएगी और इससे जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के बैरियर्स है उनको हमको ख़त्म करना होगा और टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र पे जो है हम यहाँ पे वर्क कर वर्क जो है हमको करना होगा। यहाँ पे ये नहीं चलेगा कि हम जो है सिर्फ अपने बारे में यहाँ पे सोच रहे हैं कि हाँ हमारे पास जो है टेक्नोलॉजी है हम किसी और को दूंगा, हम जो है किसी और को नहीं देंगे, मम्मी ने सिर्फ जो है मुझे चॉकलेट दिलाई है, मैं जो है किसी और को यहाँ पे नहीं दूंगा, ठीक है। तो इस तरीके की जो है कहानी यहाँ पे नहीं चलेगी। सेकेंड जो है यहाँ पे ये बताया गया कि हमको जो है ग्लोबल एक्सेस जो सप्लाई चेन है उसको यहाँ पे बढ़ाना चाहिए, मतलब जो चीज़ें हैं उनको दुनिया भर में जो है हमको फैलाना चाहिए। मतलब जो देश यहाँ पे जिनके पास अफ्रीकन देश अगर आप देख लो तो उनके पास यहाँ पे कुछ है ही नहीं, वो यहाँ पे पैसे ही नहीं है उनके पास, तो वो क्या टेक्नोलॉजी में खर्च करेंगे। तो हमको जो है टेक्नोलॉजी भी जो है दूसरे देशों को यहाँ पे सिखानी चाहिए। तो सप्लाई चेन जो है रिन्यूएबल एनर्जी टेक्नोलॉजीज़ की, उसको जो है हमको यहाँ पे क्या करना चाहिए, फोकस जो है उस पर करना चाहिए। इसके अलावा जो 2020 में वर्ल्ड जो बेसिकली जो यहाँ पे जो 5 गीगावाट इंस्टॉलमेंट जो बैटरी स्टोरेज का रहा है, वहीं इसको जो है 600 गीगावाट का जो है स्टोरेज कैपेसिटी हमको करनी चाहिए 2030 तक। क्लियरली जो है आज के समय एक ग्लोबल कोएलिशन की ज़रूरत है, मतलब सभी देश जो है मिलकर यहाँ पे काम करेंगे तभी जो है यहाँ पे काम बन पाएगा, नहीं तो इसी तरीके से अगर चलता रहा तो आने वाले समय में जो समस्या है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे बढ़ जाएगी। इसके अलावा जो लिथियम जो और भी बैटरी मेटल्स हैं उनके कॉस्ट भी जो है यहाँ पे बढ़ते जाएंगे। तो इससे क्या होगा, टेक्नोलॉजीज़ और मटेरियल जो है उसकी चीज़ें भी जो है यहाँ पे महंगी होती जा रही हैं। तीसरा जो है यहाँ पे ये बताया गया कि हमको जो है रेड टेप को यहाँ पे कट करना चाहिए, हमको सोलर और विंड प्रोजेक्ट को जो है यहाँ पे फोकस करना चाहिए। बेसिकली बेसिकली जो होल्ड यहाँ पे रखे हुए हैं ना सोलर और विंड प्रोजेक्ट्स को, तो उनको जो है हमको यहाँ पे इंप्लीमेंट करना चाहिए। इसके अलावा जो फास्ट ट्रैक अप्रूवल है उसको यहाँ पे इंप्लीमेंट करना चाहिए, मतलब जल्द से जल्द जो है यहाँ पे क्या किया जाए, प्रोजेक्ट पे जो है यहाँ पे इंप्लीमेंट किया जाए, मतलब तुरंत जो है यहाँ पे प्रोजेक्ट शुरू हो जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि दो साल तक जो है यहाँ पे बात ही चल रही है, ग्रिड जो है यहाँ पे डेवलप ही हो रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड जो है यहाँ पे बनाए जा रहे हैं। इसके अलावा जो मॉडर्नाइज जो इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड है उनको यहाँ पे डेवलप करना चाहिए। चौथा है वर्ल्ड को जो है एक एनर्जी सब्सिडीज़ के फॉर्म में जो है यहाँ पे फोकस करना चाहिए और जो वल्नरेबल पीपल्स हैं उनको जो है यहाँ पे जो है सेव करना चाहिए, हमारे फ्यूचर को जो यहाँ पे सेव करने की ज़रूरत है। इसके अलावा हमको जो है ट्रिपल इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है, डबल नहीं ट्रिपल इन्वेस्टमेंट जो है सरकारों को यहाँ पे करना चाहिए, जिससे जो है मल्टी मल्टीलेटरल जो डेवलपमेंट बैंक्स हैं उनको मिलके भी जो है यहाँ पे फोकस करना चाहिए। इसके अलावा जो डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस हैं, इसके अलावा जो कमर्शियल बैंक है, इन सबको मिलके जो है यहाँ पे फोकस करना चाहिए। दूसरी तरफ अगर आप देखो तो इस सब की ज़रूरत क्यों है, क्योंकि ग्लोबल लीडर पहले ही यहाँ पे कह चुके हैं कि भैया डेढ़ डिग्री जो तापमान है वो जो है यहाँ पे बढ़ रहा है पृथ्वी का, तो इसको बचाने के लिए, क्लाइमेट चेंज से बचने के लिए हमको जो है बहुत ही हार्ड, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप लेने चाहिए और 2030 तक बिल्कुल 45% जो एमिशन है उसको जो है यहाँ पे कम कर देना चाहिए और बिल्कुल नेट जीरो का जो टारगेट है उस पर जो है हमको बिल्कुल यहाँ पे फोकस करना चाहिए। ठीक है, अगर ऐसा नहीं हुआ तो आने वाले समय में एक डिकेड पे आपको जो है चौदह परसेंट का जो इंक्रीज है वो आपको देखने को मिलेगा। तो मेनली आंसर यहाँ पे यही है कि भैया क्लाइमेट चेंजेस से लड़ने हैं, एनर्जी सिक्योरिटी से लड़ना है, तो हमको क्लीन इलेक्ट्रिसिटी को जो है प्रोड्यूस यहाँ पे करना होगा, जिससे जो मिलियंस ऑफ पीपल्स ऐसे हैं जिनको यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी नहीं मिल पा रही उनको भी यहाँ पे मिल पाएगी। इसके अलावा जो प्रॉपर एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो गोल है उसको भी जो है हम यहाँ पे अचीव कर पाएंगे। ठीक है, इसके अलावा ये भी होगा कि भाई लोगों को जो है यहाँ पे सस्ती इलेक्ट्रिसिटी मिलेगी, तो मेनली एक रिन्यूएबल जो रेवोल्यूशन है उसको जो है लाने की यहाँ पे ज़रूरत है। तो ऑयल और गैस के प्राइसेस अगर आप देखोगे तो एक रिकॉर्ड प्राइसेस लेवल जो है आपको देखने को मिलेगा। तो इसका समस्या, इसका जो समाधान है वो एक ही है कि हमको जो रिन्यूएबल एनर्जी पे यहाँ पे फोकस करना चाहिए, जिससे होगा क्या क्लीन और चीपर एनर्जी जो है हमको यहाँ पे मिलेगी। इसके अलावा अगर आप भारत देखोगे तो भारत भी कई सारे स्टेप ले रहा है। ऑलरेडी एथेनॉल ब्लेंडिंग जो है यहाँ पे शुरू हो गई है, तो अभी जो है दस परसेंट यहाँ पे हो रही है, धीरे धीरे करके उसको ट्वेंटी परसेंट जो है किया जा रहा है। तो मेनली अगर आप देखोगे तो कई सारी सरकारें जो स्टेप ले रही हैं, लेकिन एंटोनियो गुटेरेस ने यहाँ पे आर्टिकल इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि अगर आप देखोगे तो उतने अच्छे स्टेप जो है यहाँ पे नहीं लिए जा रहे, क्योंकि एक तरफ जो है रशिया यूक्रेन वॉर भी चल रहा है और ऑयल और गैस का क्राइसिस भी जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो मेनली ऑयल और गैस का क्राइसिस जो है ये और भी बड़ा ना हो जाए, इसलिए एक रिन्यूएबल रेवोल्यूशन की जो है यहाँ पे बात की जा रही है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पे नीरज चोपड़ा की बात करी जा रही है। अब नीरज चोपड़ा कंसिस्टेंटली अगर आप देखोगे तो इनका जो परफॉर्मेंस है बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है। ठीक है, इन्होंने रिसेंटली जो है हिस्ट्री बनाई टोक्यो ओलंपिक्स में, इन्होंने जो है गोल्ड यहाँ पे जीता। इसके अलावा ये चौबीस साल के हैं, फ्लॉपी हेयर। तो मेनली जो है यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि आने वाले समय में जिस तरीके की इनकी स्ट्रेंथ है ना, ये जो है यहाँ पे क्या करेंगे, नेशनल रिकॉर्ड को बिल्कुल जो है यहाँ पे तोड़ेंगे। इनफैक्ट इन्होंने नेशनल रिकॉर्ड को भी जो है यहाँ पे तोड़ा भी है, इन्होंने खुद का ही रिकॉर्ड जो है यहाँ पे तोड़ देते हैं। तो चोपड़ा जो है एक रेयर एथलीट है जिनका जो है यहाँ पे माइंड बहुत ही काम है और ये बहुत ही बड़े लेवल पे जो है इंडिया को यहाँ पे रिप्रेजेंट बिल्कुल जो है करेंगे। और कई सारे जो यहाँ पे जो प्लेयर्स रहे हैं, जैसे कि अगर आप देखोगे तो नॉर्वे के एंड्रस थॉर्केलेट्स जो कि 2009 में यहाँ पे जो है इन्होंने तीन चैंपियनशिप को जो है यहाँ पे जीता था। तो ऐसे ही जो है आपको जो है ये देखने को मिलेंगे कौन, नीरज चोपड़ा। तो आने वाले समय में यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि चोपड़ा जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो प्लेयर है बन के जो है उभरने वाले हैं। और इनका अगर आप देखोगे तो 80-90 मीटर से कम जो है आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा इनका थ्रो। नब्बे मीटर जो है थ्रो है इनका। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो 97 मीटर इनका थ्रो है। तो मेनली इनका जो है एक बहुत ही अच्छा रोल और बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल जो है आपको इंडिया में देखने को मिलने वाला है। तो भाई ये था न्यूज़ एनालिसिस 2 July 2022 का। तो एट लास्ट I hope कि आपको जो है काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। इसी के साथ ये था इस वीडियो का, सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।